हाय, मैं हूं डॉक्टर नक्षत्र मेवा और आज के वीडियो में मैं आपके साथ बात करने वाला हूं कि इस नेगेटिव समय के दौरान हम अपने आप को कैसे positive रख सकते हैं और कैसे अपने mindset को positive रख सकते हैं, जिससे ये जो समय है, एंड I believe कि ये समय जो है वो बहुत ही you know negative है और बहुत ही फियरफुल एनवायरनमेंट यहां पर क्रिएट हो चुका है। लेकिन I am sure at the end of this video आपको एक आइडिया आ जाएगा कि ये सिचुएशन में आप कैसे अपने mindset को positive रख सकते हैं। सी आई बिलीव कि हम अपने सिचुएशन को, सर्कमस्टेंसेस को चेंज नहीं कर सकते हैं, but what I believe is कि we can always control how we respond और हम कैसे अपने mindset को उस उस समय के दौरान फिक्स रखते हैं और कैसे हम उस नेगेटिव परिस्थिति को अपने ऊपर हावी नहीं होने देते हैं। सो फॉर एग्जाम्पल, अभी अभी आप देखिए कि चारों तरफ the environment is quite fearful, quite negative, और मैं ये शब्द का इस्तेमाल है ना जो हो सके उतना कम करूंगा। And the word, you know what the word is, it's it's Covid, it's corona, and I am not going to use that use that word right now because वो इतना नेगेटिव हो चुका है and people are actually becoming fearful उसकी वजह से। तो इस वीडियो का टॉपिक यही है कि कैसे हम इस इस समय के दौरान अपने आप को positive रख सकते हैं, not just in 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 Covid times but also in future as well, because we can't we can't avoid negative times in our life. So फिलहाल दो प्रकार के लोग होते हैं आपके आसपास जिन्हें आप देखते हैं। फर्स्ट ऐसे लोग हैं कि जो कोरोना से सही में सफर कर रहे हैं, they are suffering from corona, या तो वो खुद सफर कर रहे हैं या तो वो या तो उनका फैमिली जो है वो सफर कर रहा है। और दूसरे ऐसे लोग हैं जो कोरोना में सफर नहीं कर रहे हैं, they are suffering mentally, कि वो जितना भी न्यूज देख देख रहे हैं उनके आसपास, जितने भी लोगों को मिल रहे हैं, everybody is is about corona and everybody is is you know health के चैलेंजेस फेस कर रहे हैं, इकोनॉमिकल चैलेंज फेस कर रहे हैं। So these are the people, second category के लोग कहता हूं कि जो लोग एक्चुअल में सफर नहीं कर रहे हैं but they are suffering mentally and emotionally, और उसकी तादाद मैं तो कहूंगा बहुत ही ज्यादा है। सी, टू बी ऑनेस्ट, अभी today is I guess my tenth day of quarantine. I was also corona positive, and why I am making this video is there are two kinds of people, जैसे मैंने आपको बताया, एक जो सही में सफर कर रहे हैं जिनको कोरोना हो चुका है, और दूसरे ऐसे लोग हैं जो सफर नहीं कर रहे हैं बट मेंटली ही वो डरे हुए हैं। सो दोनों के लिए सबसे पहले आइए बात करते हैं ऐसे लोगों की कि जो लोग मेंटली सफर कर रहे हैं, कि जो वीडियोस देख रहे हैं, न्यूज देख रहे हैं, अपने दोस्तों से बात कर रहे हैं, एंड आउट ऑफ that उनके अंदर एक stress क्रिएट हो रहा है कि यार कोरोना मुझे हो गया तो, कोरोना अगर मेरी फैमिली को हो गया तो क्या हुआ तो। सो मैं आपसे पूछना चाहता हूं, what will happen अगर कोरोना हो गया तो? See, to be honest with you, corona is is not that dangerous. वो डेंजरस तभी होता है कि जब आप stress में रहते हैं। नाउ मेरे पास यहां पर एक बुक है और मैं चाहता हूं कि इस, इस वीडियो को आप शेयर भी कर दीजिए, because this is something कि जो किसी की जिंदगी जो है वो बदल सकता है, and specially during this time. मैं आपको एक बुक दिखाना चाहता हूं जिस बुक का नाम है you are the placebo, और ये बुक लिखी गई है डॉक्टर जो डिस्पेंजा, जो एक मेडिकल डॉक्टर है, और वो कहते हैं you are the placebo, which means आप खुद ही प्लेसिबो है, आप खुद ही अपने आप को हील कर सकते हैं। वो कहते हैं उनकी बुक में एक बहुत ही अमेजिंग चैप्टर है उसमें stress के ऊपर, कि जब भी आप कोई भी परिस्थिति में stress क्रिएट करते हैं, फॉर एग्जांपल आपने कोई न्यूज देख ली कि you know इतने बेड की कमी है, ऑक्सीजन की कमी है, इंजेक्शन नहीं मिल रहे हैं, दवाई नहीं मिल रही है, people are people are panicking, ये सारी चीजों की वजह से व्हाट हैपेंस इज कि आपके बॉडी में भी एक stress क्रिएट होता है और वो stress कुछ समय के लिए क्रिएट हो फॉर टू मिनट्स या थ्री मिनट्स और maybe you know for some time, तो दैट इज ओके कि वो आपका बॉडी जो है ना उसे फाइट कर सकता है। लेकिन व्हाट हैपेंस इज कि आप कंटिन्यूअसली वो अपने आप को fear में रखते हैं, you continuously keep yourself in that fear, in that stress. वो कहते हैं कि जब आप ऐसा करते हैं तो आपकी इम्यून सिस्टम जो है ना वो कभी भी you know strong नहीं रह सकती है। You are actually not doing good for your immune system. ये कैसा हो गया पता है कि आपकी बॉडी की जो एनर्जी है ना वो सारी एनर्जी काम कर रही है आपके बॉडी में, जो एनर्जी अभी आपने stress क्रिएट की है ना उसी में वो काम कर रही है। इट्स लाइक कि आपके घर में अगर आप घर के ही अंदर अंदर सदस्य जो है वो झगड़ रहे हैं तो बाहर से आकर कोई हावी कर सकता है, अटैक कर सकता है। सिमिलरली जब भी वायरस आपके बॉडी में आने वाला होता है, अगर आपकी इम्यून सिस्टम, और ये वर्ड हमने बहुत सुना है, अगर आपकी इम्यून सिस्टम जो है वो वीक है, अगर आपकी इम्यून सिस्टम अच्छी नहीं है तो वायरस अटैक करेगा और जल्दी जाएगा भी नहीं। So in any given situation stress क्या करता है, वो आपके इम्यून सिस्टम को डाउन करते रहता है। सो, आप ससेप्टेबल हो जाते हैं उस वायरस से। और दूसरा, अगर वायरस लग गया है आपको तो वो आपकी आपकी सिचुएशन को बाहर नहीं निकालने वाला है। So I just quote a simple एक, एक उसमें से एक बहुत ही अमेजिंग सर्वे हुआ था जो मैं अभी आपके साथ शेयर करना चाहता हूं, because I think this is really really important आप लोगों के लिए ये समझने के लिए। वो कहते हैं कि एक यूसीएलए, यूसीएलए में स्टडी हुआ था कि एचआईवी, एचआईवी जो वायरस है वो स्प्रेड हुआ था उन पेशेंट्स में ज्यादा कि जो लोग का stress लेवल ज्यादा था, और दूसरा जिनका stress लेवल ज्यादा था उन लोगों के ऊपर ड्रग भी जो थी, यानी कि जो दवाई थी वो भी ज्यादा काम नहीं कर रही थी। And the drugs worked four times better, चार गुना जो वो दवाई थी वो ज्यादा काम कर रही थी ऐसे पेशेंट में कि जो लोग काम थे, शांत थे और जिनके अंदर stress कम था। So anybody who is is right now in in this situation की जो अभी फिलहाल इस, इस कोरोना की सिचुएशन में है, यू अंडरस्टैंड कि ये stress आपके लिए अच्छा नहीं है। You need to, you need to, uh, you know keep, keep that stress at bay. So उसके लिए क्या कर सकते हैं, सी फर्स्ट ऑफ ऑल उसके लिए आप कर सकते हैं कि न्यूज चैनल देखना बंद कर दो, बिकॉज उसकी वजह से आपके अंदर बहुत सारा जो है वो पैनिक क्रिएट हो रहा है। It is creating unnecessary stress जिसके बारे में आप कुछ नहीं कर सकते हैं। और दूसरा क्या करना है, मेक श्योर कि you follow some you know pranayama, yoga, diet, ये सारी चीजें आप करें। नाउ दूसरे ऐसे लोग हैं कि जो सही में कोरोना में सफर कर रहे हैं, कि दे आर now infected और अभी क्या किया जाए। ऐसे लोगों के लिए मैं अगेन एक, एक बुक का यहां पर एग्जांपल देना चाहता हूं। This is called man search of search for meaning. Now ये बुक बहुत ही अमेजिंग बुक है। इस बुक में ये विक्टर फ्रैंकल जो एक जो ऑथर है इस बुक के, वो उनको तीन साल रहना पड़ा था प्रिजन में, जेल में रहना पड़ा था। और जब वो, जब वो जेल में रह रहे थे तीन साल तक, कैन यू इमेजिन, और वो वर्ल्ड वॉर टू के दौरान वो नाजी कंसंट्रेशन कैंप में तीन साल रहे थे। And can you imagine corona में, में आपकी हालत भी वैसे ही है कि आप भी जब देखते हैं कि, uh, you know आपकी situation, now this is my tenth day, तो यू आल्सो फील लाइक कि आप भी एक प्रकार के एक प्रिजन में है। It's a five star prison, but again वो एक प्रिजन जैसा है। सो, जब आप भी इस परिस्थिति में होते हैं, how can you stay positive जब आप कोरोना positive हैं? So this is my question. और ये बुक में बहुत ही अमेजिंग आंसर उन्होंने दिया है कि ये इंसान को भी, हमको तो चौदह दिन क्वारंटीन रहना पड़ता है, मे बी दो महीने या तीन महीने मैक्सिमम हम रहते हैं। सो डोंट यू थिंक कि ये इंसान तीन साल रहे थे लेकिन फिर भी ही वॉज वेरी positive, उनका mindset बहुत ही positive था। बाकी प्रिजनर्स जो थे, बाकी जो कैदी थे, वो उनका mindset positive नहीं था, but that guy Viktor Frankl की जो मैं बात कर रहा हूं, he was positive. And the reason that he was positive, वो कहते हैं कि वो हमेशा वहां पर जब प्रिजन में थे ना, he was not focused on कि अरे यार मैं तो प्रिजन में आ गया, अब क्या करूंगा, I am not going to you know how, how can I, uh, you know do the things that I want to do, अब मैं यहां पर फंस गया हूं। वो, वो सारी चीजें नहीं सोच, सोच रहे थे। ही वॉज थिंकिंग अबाउट कि यार जब भी मैं बाहर निकलूंगा मैं क्या करूंगा। So you know what he did, he started writing his book. वहां पर उन्होंने अपनी बुक और research करना शुरू किया और वो यही सोचते थे कि यू नो जब मैं बाहर निकलूंगा ना तब ये मेरी बुक लॉन्च करूंगा। And then he, he launch this book और उन्होंने लोगोथेरेपी को भी इन्वेंट किया, which is, which is, uh, an amazing psychotherapy. So this is what you need to do कि जब आप भी इस समय में हैं, यू थिंक अबाउट कि जब आप इस, इस जेल में से, एक, एक क्वारंटीन में से बाहर निकलेंगे तब आप क्या करने वाले हैं। And hope is a powerful thing. Many people give up कि अब तो ऐसा ही होने वाला है, अब तो मेरा बिजनेस भी इंप्रूव नहीं होगा, मेरी हेल्थ भी इंप्रूव नहीं होगी, दुनिया भी खत्म होने वाली है। So if you think that way, तो वो आपके अंदर नेगेटिव ही चीजें डालने वाला है। So what you need to do is कि ये सफरिंग जो हो रहा है ना आपको अभी, अंडरस्टैंड कि ये सफरिंग के पीछे भी कुछ ना कुछ मीनिंग है। अगर आप कोरोना positive हुए हैं, अगर आपका फैमिली एक्सपीरियंस कर रहा है, maybe there is a higher purpose for it. अगर उस हायर पर्पस को हम समझ लेते हैं and if you accept the situation, और आपका focus यही है कि इसमें से बाहर निकलने वाला हूं और जब बाहर निकलूंगा तब मैं ये ये चीजें करने वाला हूं। So this is how you actually deal with it. इसमें नेगेटिव होने की, स्ट्रेसफुल होने की कोई भी जरूरत नहीं है। डू जो आपके कंट्रोल में है। और उसी के साथ साथ अमोल जी ने यहां पर कहा है कि कॉमेडी मूवी देखो। Absolutely it is very important कि इस समय में आप न्यूज ना देखिए, कॉमेडी शोज देखिए, स्टैंड अप कॉमेडी देखिए, entertainment अपने आप को कराइए, जिससे आपका माइंड जो है ना वो positive you know immune system build करना शुरू करेगा और stress आपके लिए यू नो वो इम्यून सिस्टम को आपकी डाउन नहीं करने वाला है। So guys, thank you so much for watching this video. I hope कि आप सभी लोग इस वीडियो को शेयर करें, ज्यादा से ज्यादा लो-, तक, लोगों तक ये वीडियो पहुंचाए, because we have to stay positive during this time and that is the only way out. Wish you all the best and wish you good health and happiness always.